हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Iti fitter YouTube channel में। डेली हमारी क्लास एट पी एम में स्टार्ट होती है। डेली हमारे Iti fitter YouTube channel पे आ जाया करिए पढ़ाई करने के लिए। अगर आपको गवर्नमेंट जॉब लेना है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम डेली आपके लिए करा रहे हैं। चार प्रीवियस पेपर भी आप आपको हम सॉल्व करा रहे हैं, ISRO का पेपर। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो प्लेलिस्ट एक बार विजिट कीजिए, ISRO के पेपर हमने सॉल्व कराए हुए हैं। और जो भी है थ्योरी अगर आपको पढ़नी है, चैप्टर वाइज थ्योरी क्लास भी हमने प्रोवाइड कराया है, तो वो भी आप प्लेलिस्ट विजिट कीजिएगा, वो भी आपको मिल जाएगा। और नेक्स्ट जो चैप्टर हमारा जो थ्योरी का आएगा, जिसमें हम बेसिक से हाई लेवल पढ़ाते हैं, वो चैप्टर हमारा होगा हीट ट्रीटमेंट चैप्टर, जो इम्पोर्टेंट चैप्टर होता है। और वो आपका आ, कल या परसों तक वीडियो या लेक्चर आ जाएगा, ठीक है। तो उस उस वीडियो को ज़रूर देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास में। टोटल पंद्रह क्वेश्चन हमने यहाँ पे इंक्लूड किए हैं और आपको यहाँ पे स्कोर जो करने हैं, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ पे थोड़ा सा मीडियम लेवल का है, सिंपल भी है, तो आपको पंद्रह में पंद्रह स्कोर करने हैं। अगर आपके एक दो गलत हो जाते कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्लास में आप अच्छा स्कोर लाएगा। तो जो भी आपका स्कोर बनता है आपको कमेंट करके बताना होगा कि आज हमारे इतना स्कोर बना हुआ है। डेली आपको स्कोर जो है अपना इम्प्रूव करते जाना है, ठीक है। और डेली हमारी एट पी एम में क्लास होती है। अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलती है तो इसके लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए, जो रेड कलर में नीचे वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ उसे ब्लैक कर लीजिए। अगर आप दबा देंगे सब्सक्राइब को तो ब्लैक हो जाएगा। और इसके बाद अनसब्सक्राइब नहीं करना है और बेल आइकन ऑन कर लेना है। इससे क्या होगा, नोटिफिकेशन आपके में आ जाएगा, ठीक है। तो आप चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। आज की क्लास का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, किसी फाइल में दूसरा कट निम्न प्रकार का होता है। देखिए यहाँ पर इंग्लिश स्टूडेंट्स के लिए हम बता दें, यहाँ पर अगर हम इंग्लिश और हिंदी दोनों लेकर चल रहे थे तो फिर यहाँ पे क्वेश्चन छोटा दिखने लगता है। हमारे एक व्यूअर का कमेंट था कि क्वेश्चन थोड़ा सा यहाँ पे स्पष्ट नहीं दिख रहा था, तो क्या जूम वगैरह जूम करने को उन्होंने बोला था तो यहाँ पे बन नहीं पा रहा था। हमने पहले से ट्राई कर लिया है, इसलिए हमने यहाँ पर केवल हिंदी में आपको यहाँ पर हम बता रहे हैं और हम ट्राई कर लेते हैं और देखते हैं क्या होता है। हम ऐसा करेंगे, इंग्लिश में बोल देंगे, जो इंग्लिश स्टूडेंट्स हैं वो इंग्लिश में समझ सकते हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया जो हमने आपको बोल दिया है। क्वेश्चन में इंग्लिश में अगर हम पढ़े second cut in a file the type of, तो इसमें बताना है कि सेकंड कट किसके अंतर्गत आती है। क्या हमारा सेक्शन के अंतर्गत आता है, क्या हमारा ग्रेड के अंतर्गत आता है, क्या हमारा कट के अंतर्गत आता है, क्या हमारा डिजाइन के अंतर्गत आता है, ये बताना है। तो सेकेंड कट हमारी किसके अंतर्गत आती है ये बताना। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ग्रेड के अनुसार। देखिए सिंगल कट डबल कट ये हमारे कट के अनुसार आते हैं, और जो हमारा सेकंड कट होता है जो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ग्रेड के अनुसार आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बिना देरी के। सिंपल क्वेश्चन था, आपने सही कर दिया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सीट मेटल चैप्टर, अभी हम लेटेस्ट में हमने पढ़ाया हुआ पढ़ाया हुआ है और बहुत ही अच्छे से, तो आप क्वेश्चन जरूर सही कर पाएंगे अगर आपने देखा होगा वीडियो। तो कॉपर और पीतल की चादरें चादरें होती हैं। अगर हम इंग्लिश में इसको पढ़ें तो Sheet of copper and brass are, ठीक है, ऑप्शन है हार्ड एंड डक्टाइल और थर्ड ऑप्शन, सेकेंड ऑप्शन है hard and brittle, third option है hard and tough, fourth option है मेलिबल एंड डक्टाइल। क्या होगा राइट आंसर? तो जो कॉपर और जो हमारी पीतल की जो चादरें होती हैं वो हमारी मेलिबल और डक्टाइल होती है। राइट आंसर हमारा डी ऑप्शन। तो जिन बच्चों ने डी लगाया है उनका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपसे पूछा जा रहा है, अगर हम 23 कहें या फिर आप थर्ड कहें, जैसा आप समझिए, लेकिन इस क्लास में टो, टोटल हम 15 क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व कराएंगे और आपको जो स्कोर करना है लगभग 13 से प्लस आपको सही करना है। धातु की निम्न अवस्था में फोर्जिंग की जाती है। इंग्लिश में अगर हम पढ़ें, forging is carried out in the state of metal. तो मेटल की किस अवस्था में हम फोर्जिंग करते हैं? ऑप्शन है प्रत्यास्था, ठोस, प्लास्टिक, द्रव। इंग्लिश में बोले इलास्टिक, सॉलिड, प्लास्टिक, लिक्विड, ये चार ऑप्शन है। तो क्या होगा राइट आंसर हमारा? सी ऑप्शन, धातु की प्लास्टिक अवस्था में हमें फोर्जिंग करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुलर का उपयोग निम्न के लिए किया जाता है। तो ये बहुत अच्छे से हमने पढ़ाया हुआ है फोर्जिंग चैप्टर में, जब हमने आपको पढ़ाया था फुलर और जो भी जितने टर्म्स थे वो सब हमने आपको पढ़ाया था। बताइए फ्रेंड्स क्या होगा राइट आंसर? ऑप्शन है necking and grooving, rivet, bolt आदि के शीट्स बनाना, इंग्लिश, और थर्ड ऑप्शन है शोल्डर को समकोण बनाना, फोर्थ ऑप्शन है ड्राइंग डाउन। इंग्लिश में हम पढ़ें fullers are used for making necking and grooving, second option है forming and head of rivet, bolt etc, making shoulders with right angles and drawing down, ये फोर्थ ऑप्शन। तो क्या होगा राइट आंसर? फुलर का प्रयोग जो है नेकिंग ग्रूविंग के लिए करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन हमारा इज द राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्क्राइबर का पॉइंट एंगल कितना होता है? बताइए फ्रेंड्स, स्क्राइबर का पॉइंट एंगल कितना होता है? ये हमारा होता है जो जो ग्राइंड करते हैं स्क्राइबर का पॉइंट वो 12 से 15 डिग्री पर करते हैं। राइट आंसर हमारा बी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, ढलवा लोहा फोर्ज नहीं किया जा सकता क्योंकि इसकी विशेषता होती है कि मुलायम होता है या कड़ा होता है या कठोर होता है या भुरभुरा होता है। इंग्लिश में देख लेते हैं क्या पूछा गया। Cast iron can not be forged because it has the property. तो कास्ट आयरन को हम फोर्ज क्यों नहीं कर सकते हैं? फोर्ज नहीं किया जा सकता, ये आ, बिल्कुल सही बात है, लेकिन हम क्यों नहीं कर सकते हैं इसके आ, इस क्यों आ, इस क्योंकि इसकी क्या विशेषता होती है? तो हमने बहुत बार बताया कि कास्ट आयरन की फोर्जिंग इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि इसमें ब्रिटलनेस बहुत होता है या भुरभुरा होता है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनिलिंग का मुख्य उद्देश्य होता है, ऑप्शन ए यांत्रिकता में सुधार करना, चुंबकत्व में सुधार करना, कड़ापन में बढ़ोतरी करना, कठोरता बढ़ाना। तो इंग्लिश में पढ़ लेते हैं, जो बच्चे हिंदी में समझ नहीं पाए इंग्लिश में पढ़ लेते हैं। The main purpose of annealing, annealing का मेन पर्पज क्या है? To improve machinability. Second option है to improve मैग ये चुंबकत्व को जो बोलते हैं मैग्नीज मैग्नेटिक। और यहाँ पे थर्ड ऑप्शन है to increase the hardness, fourth option है टू इंक्रीज द टफनेस. तो क्या होगा राइट आंसर? एनीलिंग का जो मुख्य उद्देश्य होता है वो मशीनेबिलिटी को सुधार करने के, मशीनेबिलिटी में सुधार लाने के लिए हम एनीलिंग करते हैं। मतलब इससे क्या है, जिससे कोई हमारा हार्ड मेटल है उसको हम सॉफ्ट बनाते हैं, नर्म बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन से पूछा गया है माइल्ड स्टील में बने भाग का बाह्य तल को निम्न द्वारा कड़ा किया जाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन हिंदी में, इंग्लिश में बोल लेते ताकि हिंदी स्टूडेंट्स वालों को भी समझ में आ जाए आखिर पूछ क्या रहा था। External surface of the part, कोई हमारा पार्ट है वो किसका बना हुआ है, माइल्ड स्टील का बना हुआ है, ठीक है। Made of mild steel can be harden, तो जो माइल्ड स्टील का पार्ट बना हुआ अगर उसकी बाहरी सतह को हमें हार्ड करना है तो किसके द्वारा हार्ड करेंगे, क्या टेम्परिंग करेंगे, क्या क्या हम वहाँ पे नॉर्मलाइजिंग करेंगे, क्या हम केस हार्डनिंग करेंगे, क्या हम हार्डनिंग करेंगे, क्या करेंगे हम हम वहाँ पर करेंगे केस हार्डनिंग, क्योंकि माइल्ड स्टील से हमारा पार्ट बना हुआ है तो माइल्ड स्टील से बने जितने भी पार्ट होते हैं उनकी हम केस हार्डनिंग करते हैं। अगर हाई कार्बन स्टील से बना पार्ट होता है तो हम क्या करते हैं, हार्ड और टेम्पर करते हैं ना, क्योंकि हमें पता है लगभग पॉइंट सेवन या मान लीजिए पॉइंट सेवन या पॉइंट फाइव के ऊपर जो भी पॉइंट सिक्स या पॉइंट सेवन से जो भी इतने से कोई हमारा मेटल है उसमें कार्बन प्रतिशत मात्रा है तो वो हमारा उसका हार्ड और टेम्पर करते हैं। ठीक है, जैसे कि हमारा मीडियम कार्बन स्टील है, कहीं कहीं पर आपको मिल जाएगा कि उससे बने पार्ट हम आ, क्या करते हैं, हम हार्डिंग टेम्परिंग करते हैं ना। तो केस हार्डिंग जो मुख्यतः हम करते हैं माइल्ड स्टील की ही करते हैं, उसका हार्डिंग हार्डिंग और टेम्परिंग नहीं करते हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है निम्न निम्न के लिए बेंट स्निप का इस्तेमाल किया जाता है, बर को हटाने के लिए, सीट में छेद बनाने के लिए, दो सीटों को मोड़ने के लिए, वक्र रेखाओं के साथ सीट को काटने के लिए। इंग्लिश में देख लेते हैं, इंग्लिश में क्या बोला है, Bent snip is used for, option है रिमूविंग द बर, इसका इंग्लिश में हम बोल रहे हैं removing the burr. Second option का इसका इंग्लिश में दिया है making holes in the sheet. Third option का हिंदी है bending to sheet. Fourth option का हिंदी है cutting the sheet along curve line, मतलब कि हमें रेडियस में कोई हमें सीट काटना है, कर्व में सीट काटनी है तो वहाँ पर भी प्रयोग करते हैं। तो कि कौन क्या होगा राइट आंसर हमारा होगा फोर्थ ऑप्शन, जो हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है, बेंट स्निप का प्रयोग हम वक्र रेखाओं रेडियस में किसी सीट को काटना है, कम रेडियस में, अगर बड़े रेडियस होता तो फिर हम स्ट्रेट स्निप का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर हो जाए। जिन बच्चों ने फोर्थ ऑप्शन का फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर दिया उनका बच्चों उन बच्चों का सही आंसर है। और आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है। डेली हमारी क्लास होती है एट पी एम में, डेली आप आया करिए एट पी एम में। अगर क्लास लेट होती है, नौ बजे स्टार्ट होती है, साढ़े आठ बजे होती है, तो उसकी इन्फॉर्मेशन हम आपको टेलीग्राम चैनल या टेलीग्राम ग्रुप में आपको दे देते हैं, वहाँ आप जुड़ जाइए। वहाँ से आपको पीडीएफ नोट्स वगैरह भी आपको मिलते रहेंगे, नोटिफिकेशन अपडेट जो भी लेटेस्ट अपडेट है वो भी आपको मिलता रहेगा। आपका कोई क्वेश्चन डाउट है वो आप वहाँ पर पूछ सकते हैं, कोई आपकी प्रॉब्लम है तो आप हमसे बा, बात कर सकते हैं। टेलीग्राम व्हाट्सअप नंबर भी आपको हम डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फनेलों और टिप्ड वस्तुओं में आकार के और सीमिंग के लिए किस प्रकार के स्टेक का प्रयोग किया जाता है। इंग्लिश में देख लेते हैं। इंग्लिश में क्या बोला, which type of stack is used for shaping and seaming funnel and tapered article. हमें क्या बनाना है, हमें शेपिंग करना है कि हमारी सीट होगी उसे हमें शेपिंग करना है, सीमिंग करना है। सीमिंग मतलब क्या है, सीटों को जोड़ना है ना, जैसे हमने पढ़ाया था सीमिंग अलग अलग सीटों को जोड़ना है एक दूसरे से। और फनेल, फनेल मतलब कीप के आ, आ, कीप के आकार में हमें बनाना है। एंड टेपर्ड आर्टिकल, हमें जो सीट है उसे हम टेपर्ड बनाना, टेपर करना है, तो किसका प्रयोग करेंगे, जो कीप नुमा होती है ना, तो हमारी कौन सी होती है, फनेल स्टेक है। फनेल स्टेक हमारी right answer, funnel stack is the right answer. Funnel stack, यहाँ से क्या वर्ड आप पकड़ लीजिएगा, यहाँ पर जब इंग्लिश में देखिए यहाँ पे फनेल दिया हुआ, यहीं से आप पकड़ सकते हैं, फनेल वर्ड दे दिया है, फनेल के लिए यहाँ पर हम फनेल स्टेक का प्रयोग करते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया ना, कभी आप भूलोगे नहीं, इस वर्ड को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, जो वैसे अगर हम देखें तो ग्यारह नंबर है जो हम आपको पढ़ा रहे हैं। रिंग स्पेनर में कटाव की संख्या निम्न में हो सकती है। तो रिंग स्पेनर में इंग्लिश में देख लेते हैं, number of notches in ring spanner. Ring spanner में नोच कितने होते हैं, अब आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि हम लोग साधारणतः नोच ही पढ़ते हैं कि कितने क्या नोच होते हैं। तो रिंग स्पेनर में ऑप्शन है दस, चौदह, तेरह, बारह। तो रिंग स्पेनर में हमारे बारह नोचेज होते हैं। राइट आंसर हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा। आपने देखा होगा जो रिंग स्पेनर होता है उसमें कई ऐसे स्लॉट कटे होते हैं, तो उसी को हम बोलते हैं, मतलब कि ऐसे लाइन खींची होती है तो उसी को क्या बोलते हैं हम, हम लोग बोलते हैं नोच बोलते हैं। ठीक है, तो जिन बच्चों ने देखा होगा रिंग स्पेनर तो उनको क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बत्तीस या क्वेश्चन नंबर बारह अगर हम बात करें तो पूछा गया है सबसे सामान्य सोल्डर निम्न में क्या है। टिन और सीसा के मिश्रित धातु का, टिन और जस्ता के मिश्रित धातु का, जस्ता और सीसा मिश्रित धातु का, तांबा और जस्ता के मिश्रित धातु का। इंग्लिश में देख लेते हैं क्या पूछा है। Most common solder is, most मतलब कि सोल्डर में हमारा समानता क्या होता है, Alloy of tin and lead, मतलब कि यहाँ पर लेड और टिन का मिश्रण होता है। सेकेंड ऑप्शन है alloy of tin and zinc. Third option है alloy of zinc and lead, जो आ, हिंदी में भी हमने बोल दिया एलॉय कॉपर एंड जिंक, ये फोर्थ ऑप्शन। तो क्या होगा राइट आंसर? जो सोल्डर में मुख्यतः होता है, आप लोगों ने आंसर भी दे दिया होगा, सिंपल सा क्वेश्चन है, लेड एंड टिन का मिश्रण होता है। राइट आंसर हमारा फर्स्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, लकड़ी से बने हैमर को किस नाम से जानते हैं? इंग्लिश में पढ़ देते हैं, hammer made from from wood is now as. जो हमारा हैमर लकड़ी से बना होता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन है ball peen hammer, mallet, sledge hammer, straight pin hammer. Video पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हमारे चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। डेली हमारी क्लास एट पी एम में स्टार्ट होती है। वीडियो को अंत तक देखा करें, कोई भी क्लास हो, जो भी हम आपको क्लास प्रोवाइड कराते हैं, इंपॉर्टेंट क्लास प्रोवाइड कराते हैं, जो प्रीवियस पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिस टाइप के पूछे जाते हैं, वो सारे क्वेश्चन आप, हम आपके सामने लेकर आते हैं, ताकि जब आप एग्जाम में बैठे आपको सारे क्वेश्चन इस टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिले। तो राइट आंसर क्या होगा? लकड़ी से बने हैमर को हम कहते हैं मैलेट हैमर कहते हैं। अधिकतर लड़के सिंपल क्वेश्चन भी गलत कर देते हैं, जो कठिन क्वेश्चन होते हैं तो वो वो आप लोग तो पढ़ते भी और हम लोग कराते भी हैं, है ना। जिसे ये भी देखो अच्छा क्वेश्चन है, बताना है, और इसमें से काफ़ी लोग कंफ्यूज भी होंगे, क्या होगा राइट आंसर बताएं। रफ फाइल में दांतों की संख्या कितनी होगी? इंग्लिश में बोल देते हैं the number of teeth in rough file. तो रफ फाइल में हमारे दांतों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन है छः से अठारह, पाँच से दस और साढ़े चार से दस और अट्ठाईस से पैंतीस। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे सेंटीमीटर में बताना है, क्या होगा राइट आंसर, क्या होगा फ्रेंड्स? रफ रफ फाइल में हमारी दांतों की संख्या, आपने आंसर बता दिया होगा। रफ फाइल में जो हमारी दांतों की संख्या होती है वो हमारी होती है साढ़े चार से दस होती है। देखिए जो बच्चे थोड़ा सा जल्दी समझ लेते हैं या जो ऐसा नहीं है सब लोग समझ जाएं, हम कोशिश ये करेंगे। देखिए इसको याद करने की ट्रिक क्या है। देखिए हम लोग जो हमारी ग्रेड के अनुसार जो हमारी फाइलें होती हैं, पहले नंबर पे क्या आता है हमारा, पहले हमारा रफ फाइल आता है, फिर हमारा बास्टर्ड आता है, फिर सेकेंड कट आता है, फिर स्मूथ आता है, फिर डेड स्मूथ आता है, है ना, आता है। तो इसको याद कैसे करना है, दांतों की संख्या को याद करने का हम ट्रिक ये बता रहे हैं। पहली बार जो हमें याद करना है उसका दुगना करना है, दूसरी बार जो हम याद करेंगे, देखिए इसको समझना हम क्या बोलना चाह रहे हैं, पहली बार जो हमको याद करना है उसको दुगना करना है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि लगभग साढ़े चार से दस, मतलब इसको हम साढ़े चार को पाँच बोल दें, पाँच से दस, लेकिन पाँच से अगर दस बोल देते तो गलत हो जाता। हमारा कितना होता है, साढ़े चार से दस होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ये है, लेकिन इसका दुगना करेंगे मतलब कि इसका क्या है, हमको याद कैसे करना है, मतलब पाँच से दस हमारा रफ फाइल में दांतों की संख्या होती है। अगर आपसे पूछा जाए, किसका पूछा जाए, रफ फाइल के बाद किसका आएगा हमारा, बास्टर्ड का आएगा, तो इसमें हम तीन गुना करते हैं। देखिए छः से अठारह है ना, तो अगर आपसे पूछा जाए कि बास्टर्ड फाइल में दांतों की संख्या प्रति सेंटीमीटर में कितनी होती है, तो छः से अठारह प्रति सेंटीमीटर होती है। ठीक है, एक सेंटीमीटर मतलब इतने छः से अठारह के बीच में हमारे दांते हो सकते हैं। हम्म, इसके बाद रफ हो गया है, बास्टर्ड हो गया। इसके बाद सेकंड कट, सेकंड कट का अगर पूछा जाए सेकंड कट में हमारे दांतों की संख्या कितनी होती है, तो अब आपको दुगना करना है। अब दुगना किसमें कितना करेंगे तो वो याद आपको याद रखना है, इसमें ऑप्शन नहीं दिया गया, वो होता है ग्यारह से इक्कीस होता है, लेकिन आप लगभग ग्यारह से बाईस याद कर सकते हो अपने याद करने के लिए। तो अगर आपसे पूछा जाए सेकंड कट फाइल में दांतों की संख्या कितनी होती है, तो ग्यारह से इक्कीस होती है, ग्यारह से बाईस होती है, इतना याद कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद फिर आपसे पूछा जाए स्मूथ फाइल में हमारे दांतों की संख्या कितनी होती है, तो स्मूथ स्मूथ फाइल में हमारी दांतों की संख्या होती है पंद्रह से तीस। देखो इसमें भी दुगना है, तो पंद्रह से तीस किसमें, स्मूथ फाइल में पंद्रह से तीस, दो पंद्रह दूना तीस, तो हम केवल तिगुना किसमें कर रहे, तिगुना हम केवल इसमें कर रहे थे छः से अठारह में, लेकिन आपको ये तो याद करना होगा ना कि स्टार्टिंग कहाँ से, स्टार्टिंग देखो हमारा पाँच से है, पाँच से क्या वो भी साढ़े चार से, तो पाँच से दस लगभग इसका दुगना हमारा रफ फाइल का हो गया। इसके बाद हमारा बास्टर्ड फाइल में तिगुना करना है छः से अठारह, फिर इसके बाद हमारा ग्यारह से आएगा, ग्यारह से इक्कीस हमारा किसका सेकंड कट फाइल में दांतों की संख्या होती है। सेकंड कट फाइल के बाद हमारा क्या आएगा, हमारा स्मूथ फाइल आएगी। स्मूथ फाइल में दांतों की संख्या कितनी होती है, स्मूथ फाइल में हमारे दांतों की संख्या नोट कर लीजिए, क्योंकि कुछ बुक में नहीं दिया गया, तो कुछ बुक में जिन बच्चों के बुक है उनके पास से नहीं दिया गया सेंटीमीटर में, तो नोट कर लीजिए क्योंकि एग्जाम में पूछ लिया जाता है। और स्मूथ फाइल में अगर पूछा जाए तो कितना होगा, स्मूथ फाइल में हमारा होगा पंद्रह से तीस, ठीक है, याद रहेगा पंद्रह से तीस। तो रोज़ थोड़ा सा इसको रिवाइज कीजिएगा, एक दो दिन पढ़िएगा तो याद हो जाएगा। थ्योरी ऐसी चीज़ है, आप अगर आप एक दिन पढ़ लेते हो तो आप दस दिन बाद भूल जाते हो, लेकिन ऐसा नहीं करना है हमें। अगर आज कोई आज कोई चीज़ हमने पढ़ी है तो उसको तीन दिन बाद देखना है, फिर तीन दिन बाद आपने जैसे देख लिया, फिर एक हफ्ते बाद उसको रिवाइज करना है, फिर पंद्रह दिन बाद करना है, फिर एक महीने, मतलब उसको थोड़ा थोड़ा देख रिवाइज करते रहना, तभी आपको चीज़ें याद रहेगी। और आप देखते हो कि कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हो, होते हैं जिनको बहुत कुछ याद रहता है, वो इस वजह से क्योंकि बीच बीच में रिवाइज करते रहते हैं, ठीक है। तो आप भी रिवाइज करते रहा करिए, जो भी हम लोग पढ़ाते हैं पहले पढ़ा देते हैं उसको भी आप रिवाइज करते रहा करिए, ठीक है। चलिए राइट आंसर क्या होगा, सी ऑप्शन हो गया। कुछ लोगों को बोरिंग भी लग रहा होगा, लेकिन इंपॉर्टेंट बातें हैं जो जरूरी होती हैं बातें करना। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, फ्लक्स का मुख्य कार्य होता है ऑक्सीजन से बचाना, धातुओं को जोड़ना, तापमान को बढ़ाना, इनमें से कोई नहीं। The main function of flux, flux का मेन फंक्शन क्या है, मुख्य कार्य क्या है, इंग्लिश में बोल लेते हैं to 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 avoid oxidation. Second option है to join metal, third option है to increase temperature, fourth option none none of these. क्या होगा राइट आंसर? तो फ्लक्स का मुख्य काम होता है अवॉइड ऑक्सीडेशन, ऑक्सीजन जो परत जम जाती है ना उसको बचाने के लिए। अगर अगर ऑक्सीजन पहुंच जाएगी तो फिर क्या होगा, उसमें परत जम जाएगी, ऑक्सीकरण हो जाएगा, है ना। तो इसलिए तो ऑक्सीडेशन को बचाने के लिए यहाँ पे जो ऑक्सीजन यहाँ पे लिखा हुआ ये गलत हुए, यहाँ पे क्या होगा ऑक्सीडेशन होगा, ठीक है, यहाँ पे सही कर लीजिएगा।
ठीक है, ऑक्सीजन पहुंचेगी, देखिए ये तो सही है, ऑक्सीजन से हम बचाते हैं क्योंकि ऑक्सीजन से नहीं बचाएंगे तो क्या हो जाएगा, पपड़ी जम जाएगी, है ना। तो ऑक्सीडेशन जिसे हम क्या बोलते हैं, पपड़ी जम जाना, तो ऑक्सीडेशन से बचाने के लिए फ्लक्स का मुख्य कार्य होता है। राइट आंसर हमारा ए ऑप्शन होगा। ठीक है, तो आज की क्लास में हमने पंद्रह क्वेश्चन इंक्लूड किए थे और अच्छे से हमने सारे क्वेश्चन यहाँ पे क्लियर कर दिए। किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो दिल से वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। वीडियो को आप टारगेट कर लीजिए कि हमें हफ्ते में कम से कम एक, एक से दो बार, हर, हर मेंबर को एक से दो बार, पांच ग्रुप में, छः ग्रुप में जितना आप शेयर कर सकते हो वीडियो को शेयर किया करें। इससे क्या होता है, हम मोटिवेट होते हैं और आपके लिए हम और अच्छी अच्छी क्लासें प्रोवाइड कराते रहते हैं। एक ही दिन में हम दो दो वीडियो आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे अगर आपका सपोर्ट बना रहा तो। ऐसे ही आप सपोर्ट बनाते ही रहेगा। आज के इस वीडियो में से इतने ही रखते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, ठीक है, दूसरों का भी ख्याल रखिएगा। Bye bye, take care, good night, शुभ रात्रि।